Hello friends, welcome to my channel. तो क्या आप लोगों की भी आईडी बैन हुई है या रिसेंट में एक दो दिन पहले या फिर कुछ महीनों पहले भी अगर आपकी आईडी सस्पेंड हुई है तो क्या आपकी आईडी वापस आ सकती है और आपकी आईडी वापस लाने के लिए, अनबैन करवाने के लिए उसकी क्या प्रोसेस होने वाली है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ डिटेल में और आपको कुछ अच्छी एडवाइस भी दूंगा। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। ये सब मैं कैसे जानता हूँ, क्योंकि मेरी खुद की आईडी सस्पेंड हो गई थी और अभी के टाइम पर क्या मेरी आईडी अनबैन हुई है नहीं हुई है वो भी आपको वीडियो में डिटेल में पता चल जाएगा और उसके लिए मैंने क्या क्या कोशिश की अभी तक वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दो और लाइक करने के बाद में चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो घंटे वाला बटन है उसको दबाकर पे सेट कर देना, क्योंकि टाइम टाइम पे जब भी कुछ अपडेट आता है अनबैन से रिलेटेड या फिर फ्री फायर के बैन से रिलेटेड तो मैं आपको अपडेट करते रहता हूँ। तो अभी कुछ ऐसे छोटे छोटे अपडेट्स आए हैं जिसके बारे में आपको अपडेट कर देने वाला हूँ इस वीडियो में, ताकि आप लोगों को भी उसके बारे में पता चल जाए और अगर आपकी भी आईडी बैन हुई है तो आप भी अपनी आईडी को अनबैन करवा सको। सबसे पहली चीज़ तो अभी आपको मैं क्लियर कर दूँ कि फ्री फायर में काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूबर्स है या यूट्यूब चैनल पर ऐसे काफ़ी सारे यूट्यूबर्स है जो कि आपको बोलेंगे कि आपकी आईडी हम अनबैन करवा देंगे। कुछ तो ऐसा बोलेंगे कि फ्री फायर वाले यानी कि फ्री फायर ऑफिशियल्स आपसे चार्जेस लेगी आपके आईडी अनबैन करवाने के लिए, वो जो भी प्रोसेस होती है उसके चार्जेस लेगी आपको छः सौ सात सौ रुपये या फिर दो हज़ार रुपये, जो भी चार्जेस आपको बताएंगे। तो कुछ ऐसा फेक ईमेल्स वगैरह भी आपको देंगे, वहाँ पे आपको पेमेंट करने का ऑप्शन भी होगा, आप पेमेंट भी कर दोगे लेकिन फिर भी आपकी आईडी अनबैन नहीं होगी। तो एक बात आपको मैं क्लियर कर दूँ कि फ्री फायर वाले कब से कभी भी आपसे कोई भी चार्ज नहीं लेंगे फ्री फायर आईडी को अनबैन करवाने के लिए। अगर आपकी आईडी अनबैन करनी होगी फ्री फायर वालों को तो वो बिना किसी चार्जेस के आपकी आईडी अनबैन कर देंगे। तो कोई भी यूट्यूबर अगर ये बोलता है कि इतने चार्जेस आप दे दो, इतने पैसे दे दो या फिर इस आईडी पे दे दो, तो आपको वहाँ पे कहीं भी किसी पैसे नहीं देने। चाहे आपको कोई भी फेक ईमेल दे देगा जैसे कि गरेना ऑफिशियल डॉट कॉम ऐसा कुछ फेक मेल बना के भी दे देगा, वहाँ पे भी आपको पेमेंट नहीं करनी, क्योंकि वहाँ पे पेमेंट करने के बाद में भी आपकी आईडी अनबैन नहीं होगी। और पहली बात तो फ्री फायर वाले कभी भी आपसे कोई भी एक रुपया भी या फिर एक पैसा भी चार्ज नहीं करेंगे किसी भी सर्विस के लिए। दूसरी चीज़ मैं अभी अभी कुछ दिनों पहले ही देख रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स भी जो कि आपसे कुछ फॉर्म्स फिलअप करवाएंगे, लेकिन उन फॉर्म फिलअप करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो भी कुछ नहीं कर सकते, बस अपना यूट्यूब चलाने के लिए, अपना यूट्यूब चैनल चलाने के लिए और थोड़ा बहुत टाइम पास करने के लिए वो फॉर्म फॉर्म फिलअप करवा लेंगे, लेकिन ऐसा कोई भी रिजल्ट नहीं आता है, कोई क्लियर रिजल्ट नहीं आता है कि इस बंदे की आईडी अनबैन हो गई है। कुछ भी नहीं हो सकता, वो यूट्यूबर भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि उसका फ्री फायर से कोई कॉन्टैक्ट ही नहीं है। फ्री फायर के जो पार्टनर प्रोग्राम्स के जो बंदे रहते हैं, यूट्यूबर्स रहते हैं, वो तक फ्री फायर से ये अनबैन नहीं करवा सकते, तो ये लोग क्या ही करवा लेंगे। इनके तो दस हज़ार सब्सक्राइबर भी नहीं है, मैं खुद नहीं करवा सकता हूँ। कोई पार्टनर प्रोग्राम का यूट्यूबर, बड़ा यूट्यूबर वो भी नहीं करवा सकता है फ्री फायर की आईडी को अनबैन। फ्री फायर आईडी को अनबैन करवाने के लिए मैं भी काफ़ी सालों से मेहनत कर रहा हूँ, मतलब एक साल हो चुका पूरा का पूरा, काफ़ी साल क्या एक साल पूरा हो चुका, काफ़ी दिनों से मैं मेहनत कर रहा हूँ आईडी को अनबैन करवाने के लिए। तो मुझे भी एक साइट के बारे में पता चला, फ्री फायर न्यूज़। पहले तो लगा कि ये एक ऑफिशियल साइट है, लेकिन जब मैंने उस पर थोड़ा बहुत चेक किया तो पता चला कि वो एक फेक साइट है। फेक साइट नहीं है, फ्री फायर न्यूज़ नाम से साइट है। वहाँ पे आर्टिकल तो रियल है, लेकिन एक आर्टिकल जो फ्री फायर अनबैन करवाने का था वो थोड़ा सा मॉडिफाइड था, मतलब उसमें आर्टिकल में लिखा हुआ था कि आपकी आईडी अनबैन हो जाएगी अगर आप ऐसा करोगे, लेकिन मुझे पता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला।
वहाँ पर जो लिंक दी गई थी फ्री फायर की जो हेल्प सेंटर था उसकी लिंक दी गई थी, और फ्री फायर का जो हेल्प सेंटर है अभी अभी अपडेट हो गया है, तो वहाँ पे जाके वैसे ट्राई कर सकते हो, हो सकता है कि बैन हो जाए, वैसे मैं तो ट्राई कर ही रहा हूँ, लेकिन हाँ उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो जो फ्री फायर के ऑफिशियल साइट है उसी का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पर जाना है, आपको जो फॉर्म दिया जाएगा वो फिलअप करना है। आपको पता होगा गेम कंसर्न में टेक्निकल इशू करना है, आपको अपनी यू I D दे देना और जो प्रोफाइल का स्क्रीनशॉट डाल देना। ऐसे करके आप अपनी जो फॉर्म फिलअप करके वहाँ पे कर सकते हो, कोशिश कर सकते हो। थोड़ा जो अपना रीज़न है आईडी बैन होने का वो भी बता देना कि क्या रीज़न था। अगर आपने हैक यूज़ किया था तो हैक का बता देना, जो भी रीज़न हो वो बता देना क्लियर क्लियर, ताकि फ्री फायर लोगों को भी समझ में जाए। और एक बात का ध्यान रखना, हैक यूज़ किया है तो फिर आपकी आईडी परमानेंट बैन हो गई है, अब अनबैन नहीं होने वाली। और सबसे बड़ा अपडेट जो है फ्री फायर के ऑफिशियल साइट पर ही आया। अगर आपकी आईडी बैन हो चुकी है तो वहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि आपकी आईडी परमानेंट बैन है या फिर टेम्प्रेरी बैन है, और आईडी में क्या बैन हुआ है, क्या रीज़न है, वो भी आपको वहाँ पर पता चल जाएगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, ये वाली साइट पे आपको आना है, अपनी यू I D click कर डाल देना, जो भी आईडी आपकी सस्पेंड हुई है उसकी आईडी डाल देना है। और यू I D डालने के बाद में आपको अगर कुछ इस तरह का लिखा हुआ आता है कि कोई इनफ एविडेंस नहीं है उनके पास में, तो मतलब कि आपकी आईडी टेम्प्रेरी बैन है या फिर बैन नहीं हुई है। और अगर उनके वहाँ पे लिखा हुआ आता है कि आपके आईडी में ये बैन हुआ था इस वजह से, या फिर आपने हैक यूज़ किया था, थर्ड पार्टी भी यूज़ की थी, इसका मतलब आपकी आईडी परमानेंट बैन हो गई है। और साथ में एक चीज़ का ध्यान रखना कि अप्रैल इकतीस अप्रैल के बाद में अगर बैन हुई है तभी ये चीज़ वर्क करेगी। उसके पहले अगर आपने आईडी बैन हो चुकी है आपकी आईडी, तो फिर ये काम नहीं करने वाला। मेरी आईडी पहले ही बैन हो चुकी थी, मतलब कि दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो मेरे आईडी में ये नहीं दिखा रहा है। और आपको अपना अकाउंट कैसे चेक करना है वो उसकी साइट की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा दोनों की, तो आप फॉर्म भी फिलअप कर देना, अपना अकाउंट भी चेक कर लेना कि परमानेंट बैन या फिर टेम्प्रेरी, दोनों बता देना। और साथ में अगर मुझे आगे कुछ और इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जैसे कि मैं अपनी खुद की आईडी का कोशिश कर रहा हूँ, अगर मेरी आईडी अनबैन हो जाती है तो मैं आप लोगों के साथ में जरूर से वो इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूंगा कि किस तरीके से अनबैन होगी। बाकी इसके अलावा कोई भी रास्ता नहीं है। फ्री फायर वाले अगर एक बार किसी का आईडी बैन कर देते हैं तो फिर अनबैन नहीं करते, क्योंकि ये सिंगापुर सर्वर या फिर जो भी इंडोनेशिया सर्वर है वहाँ से कॉन्टैक्ट होता है, और अगर वहाँ तक आपका कॉन्टैक्ट होना चाहिए तो उसके लिए आपको किसी बड़े यूट्यूबर की हेल्प चाहिए होगी, जैसे कि अज्जू भाई हो गया, फिर कोई और बड़ा यूट्यूबर जिसके दस बीस मिलियन सब्सक्राइबर हो, तभी आपका कुछ हो सकता है, बाकी तो कुछ नहीं हो सकता।